धनवान बनने के ये छोटे छोटे आसान से दस उपाय रोजाना करें और बन जाएं धनवान। माँ लक्ष्मी की बरसने लगेगी कृपा और दुख दर्द होंगे दूर। जय श्री राम, जय baba neemkaroli, जय सनातन धर्म की। स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, हर व्यक्ति चाहता है कि जीवन में सुखमय रहें और आर्थिक स्थिति मजबूत रहे। धन की कमी को दूर करने के लिए माँ लक्ष्मी की आराधना करनी चाहिए और माँ लक्ष्मी को धन की देवी भी कहा जाता है। यदि माँ लक्ष्मी प्रसन्न हो जाती हैं तो हम पर अपनी कृपा बरसाती हैं और हमारे जीवन में धन की कमी कभी नहीं रहती है और हमें आर्थिक संकट कभी नहीं रहता है। दोस्तों, माँ लक्ष्मी को धन की देवी कहा जाता है। जिस व्यक्ति पर माँ लक्ष्मी की कृपा होती है उसे जीवन में सभी तरह के सुखों की प्राप्ति भी होती है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार माँ लक्ष्मी का वास उसी घर में होता है जहाँ स्वच्छता का विशेष ध्यान रखा जाता है, साफ सफाई का ध्यान रखा जाता है। माँ लक्ष्मी की कृपा प्राप्त करने के लिए घर में साफ सफाई रखें और सभी लोगों से प्रेम से बात करें। उस घर में भी माँ लक्ष्मी नहीं रहती जहाँ लोग क्रोध करते हैं या दूसरों पर गुस्सा करते हैं। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार भगवान भाव के भूखे होते हैं। भगवान को प्रसन्न करने के लिए व्यक्ति को भाव से पूजा अर्चना करनी चाहिए। माँ लक्ष्मी को धन की देवी कहा जाता है। माँ लक्ष्मी की कृपा से व्यक्ति की सभी मनोकामनाएं भी पूरी हो जाती हैं। रोजाना माँ की पूजा अर्चना करने से सभी मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं। माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए आप रोज अपने जीवन में ये छोटे छोटे कुछ दस उपाय मैं आपको बताने वाली हूँ, वो करें। इससे आपको माँ की कृपा प्राप्त होगी, भगवान की कृपा प्राप्त होगी और आपकी जो भी परेशानियाँ हैं, दुख संकट हैं, वो भी आपके दूर होंगे। तो बने रहिए मेरे वीडियो में और वीडियो को एंड तक देखिए, तभी आपको इतनी महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त होगी। अगर आप धन की तंगी से जूझ रहे हैं तो आप अपने जीवन में कुछ छोटे छोटे आसान से ये अचूक उपाय हैं जो मैं आपको बताने वाली हूँ, वो करिए तो आपके जीवन में धन की, पैसे की तंगी नहीं रहेगी। दोस्तों, तो पहला उपाय है कि घर की सुख समृद्धि मुख्य द्वार से जुड़ी होती है, इसलिए प्रतिदिन सुबह अपनी जो दहली होती है, जो घर का द्वार होता है उसकी जो दहली होती है, उसका पूजन सुबह जरूर करें। सुबह उठकर सबसे पहले घर के मुख्य द्वार की साफ सफाई करें और गाय के गोबर से उस, अगर गाय का गोबर है आपके पास तो उससे थोड़ा सा लीप लें और उस पर रंगोली बनाएं। ऐसा करने से घर पर माँ लक्ष्मी का वास होता है और धन की आवक में भी वृद्धि होती है। यदि गाय का गोबर उपलब्ध नहीं है तो आप पानी से भी अपनी डेयरी को सुबह सुबह धोएं और उस पर एक छोटी सी रंगोली रोज जरूर बनाएं। दूसरा है दोस्तों, घर पर बनने वाली जो आपकी पहली रोटी होती है, प्रतिदिन गाय को गुड़ के साथ खिलाएं। ये उपाय करने से माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं और आपके पास धन की तंगी कभी भी नहीं रहती है। तो आप प्रतिदिन पहली रोटी गाय को जरूर खिलाएं।
तीसरा है दोस्तों, शुक्रवार के दिन जो कौड़ियाँ होती हैं उनमें से पांच कौड़ी आपको लेनी है और थोड़ी सी केसर और चांदी या फिर तांबे का एक सिक्का लेकर लाल या पीले कपड़े में बांधकर आप रख लें और इस इसको आप अपनी तिजोरी में रख दें जहां आप पैसे रखते हैं। इस उपाय को करने से आपके घर में सदा ही लक्ष्मी का वास होगा, क्योंकि कौड़ी mahalaxmi जी को बहुत ही ज़्यादा प्रिय मानी गई हैं। दोस्तों अगला है, शुक्रवार के दिन आपको अन्न का दान जरूर करना चाहिए। आपकी सामर्थ्य अनुसार आप अन्न का दान करें। शुक्रवार के दिन आप एक किलो, आधा किलो या जितनी आपकी क्षमता हो सके किसी गरीब या ज़रूरतमंद को मंद को अन्न का दान जरूर करें। अन्न यानी कोई जैसे आटा ले लो, चावल ले लो, गेहूं ले लो, कोई भी अन्न है उसका दान आप शुक्रवार को जरूर करें। शुक्रवार के दिन पीपल वृक्ष की पूजा करें। साथ ही पीपल वृक्ष की जड़ के पास एक दीपक जरूर जलाएं। इससे भी माँ लक्ष्मी की कृपा से धन की कमी आपके जीवन में नहीं रहेगी। तो पीपल के वृक्ष पर शुक्रवार के दिन आपको घी का दीपक प्रज्वलित करना है। अगला है दोस्तों, शुक्रवार के दिन कमल गट्टे की माला से माँ लक्ष्मी का जो बीज मंत्र है, जैसे ओम श्री कमले कमलाय नमः, ओम श्री कमले कमलाय नमः का जाप करें। इस उपाय को करने वालों से माँ लक्ष्मी सदा प्रसन्न रहती हैं, खुश रहती हैं और ऐसे लोग जल्द ही धनवान बन जाते हैं। तो आपको शुक्रवार के दिन जो कमल गट्टे होते हैं उसकी माला आती है, उस माला से आपको इस मंत्र का एक सौ आठ बार जाप करना है। हर शुक्रवार को आप इस माला से एक सौ आठ बार इसी मंत्र का आप जाप करें। इससे माँ लक्ष्मी प्रसन्न होंगी और आप धनवान भी बनेंगे। दोस्तों बुधवार के दिन भगवान गणेश की पूजा करें। भगवान को गुड़ और चने का भोग लगाएं। चढ़े हुए भोग को आप कन्याओं में बांट दें। साथ ही खुद भी प्रसाद स्वरूप ग्रहण भी करें इस प्रसाद को। इससे लक्ष्मी की कृपा बरसती है और घर में धन, घर धन से भर जाता है और घर में धन की कमी नहीं रहती है। तो आपको बुधवार के दिन भगवान गणेश की पूजा करनी है, उनको गुड़ चने का भोग लगाकर कन्याओं को ये प्रसाद वितरित करना है और खुद भी खाना है। दूसरा है दोस्तों, दीपावली, होली या फिर दशहरा जैसे कुछ प्रमुख पर्व होते हैं, त्यौहार होते हैं हमारे हिंदू धर्म में, तो किसी भी एक त्यौहार के दौरान घर पर अनुष्ठान जरूर कराएं, यानी कोई भी हवन पूजा, बड़ी पूजा जरूर करवाएं। इससे भी माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं और बाद में कन्याओं को भोजन जरूर करवाएं। और दोस्तों प्रतिदिन माँ लक्ष्मी और नारायण की पूजा करें। आप जब भी रोजाना की पूजा करते हैं सुबह, तो उसमें माँ लक्ष्मी और नारायण की पूजा जरूर करें और एक सौ आठ बार ओम महालक्ष्मी नमः मंत्र का जाप आप प्रतिदिन करें एक माला का।
तो इससे आपके जीवन में जो भी धन की तंगी है वो दूर होगी और आपके जीवन में आर्थिक समस्याएं भी खत्म होगी। जब आपके पास धन नहीं रुकता है तो आपके पास धन भी रुकने लगेगा, या आपका कोई काम नहीं बनता है, रोजगार नहीं है, तो माँ लक्ष्मी आपको रोजगार भी दिलवाएंगी। तो आप प्रतिदिन जो पूजा करते हैं सुबह के समय, तो उसमें लक्ष्मी जी और नारायण भगवान की पूजा करके ओम महालक्ष्मी नमः मंत्र का एक सौ आठ बार यानी एक माला का जाप आप जरूर करें। ये आपको प्रतिदिन करना है। आखिरी है दोस्तों गन्ने का रस। जी हाँ दोस्तों, आप प्रति सोमवार को भोले बाबा के मंदिर जाएं और भोले बाबा से प्रार्थना करें और उनको गन्ने के रस से अभिषेक कराएं। जब हम भोले बाबा को गन्ने के रस से अभिषेक कराते हैं तो हमारे जीवन में जितनी भी पैसे संबंधित समस्याएं होती हैं या हम हमारे पास धन की तंगी होती है, हमारे पास पैसे नहीं रुकते हैं, तो वो समस्याएं भोले बाबा हमारे महादेव दूर करते हैं और हमारे पास माँ लक्ष्मी जी की भी कृपा आती है और हमारे पास धन की तंगी नहीं रहती है। तो प्रत्येक सोमवार आप भोले बाबा को गन्ने के रस से अभिषेक कराइए तो भोले बाबा आपकी सभी समस्याओं का अंत कर देंगे, क्योंकि वो तो देवों के देव महादेव हैं, वो सबकी सुन, सुनते भी हैं और सब पर कृपा करते भी हैं। तो दोस्तों ये कुछ दस उपाय थे जो बहुत ही आसान और छोटे-छोटे थे। इनमें से जो आपको अच्छा उपाय लगे वो आप करें। और यदि आपके जीवन में धन की तंगी है, आप पैसे नहीं रुकते हैं, आपके पास बहुत परेशानी है, तो आप इन उपायों में से कोई भी एक उपाय आप आसानी से कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करें और कमेंट में दोस्तों जय श्री राम जरूर लिखें और आगे की वीडियो आपको मिलती रहे इसलिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राम, जय baba neemkaroli, जय सनातन धर्म की।